गुड मॉर्निंग क्लास आज का टॉपिक है आपका Sodium hydroxide जिसका फॉर्मूला है NaOH sodium hydroxide को कॉस्टिक सोडा के नाम से भी जाना जाता है। कमर्शियल स्तर पर Sodium hydroxide का उत्पादन सोडियम सोडियम क्लोराइड के विद्युत अपघटन मतलब सोडियम क्लोराइड को विद्युत से तोड़कर किया जाता है, जिससे हमें एनोड पर जो प्लस है उसमें क्लोरीन माइनस और कैथोड पर हाइड्रोजन गैस मिलती है। ये इसकी इक्वेशन है NaCl plus H2O gives NaOH Cl2 H2 तो आप Sodium hydroxide लिखेंगे, इसका नाम लिखेंगे, कैसे मिलता है, फिर इक्वेशन लिखेंगे। इसके गुण क्या होते हैं? ये श्वेत चिकना ठोस होता है, गलनांक 591 केल्विन होता है, जल में जल्दी विलय हो जाते हैं, आपका स्ट्रॉन्ग बेस है, इसमें व्हाइट क्रिस्टल के रूप में आपको ये मिलता है, सफ़ेद क्रिस्टल के रूप में होता है। इसका उपयोग कहाँ करते हैं? Sodium hydroxide का उपयोग आप साबुन बनाने में, कागज़ उद्योग में, सिल्क उद्योग में और कई तरह के केमिकल्स बनाने में कर सकते हैं। बॉक्साइट से धातु कर्म का उपयोग किया जाता है, पेट्रोलियम को शोधन में साफ करने में, वसा व तेलों के निर्माण में भी इसका काम किया जाता है। तो आप इसे ऐसे लिख सकते हैं कि साबुन के उद्योग में, कागज़ के उद्योग में, सिल्क के उद्योग में। तो Sodium hydroxide आपका पहले आपको लिखना है, इसे क्या कहते हैं, इस इक्वेशन, फिर आपके यूजेस, ये आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका bleaching powder. Bleaching powder का फॉर्मूला है C A O C L two, सब इसे याद रखिए फॉर्मूला। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, इसको बोलते हैं कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। bleaching powder को का रासायनिक नाम कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है। इसको शुष्क बुझे हुए चूने पर क्लोरीन गैस प्रभावित कर कर बनाया जाता है। मतलब आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, उस पर क्लोरीन को आप प्रभावित करते हो तो आपको विरंजक चूर्ण मिलता है। इसके गुण देखिए, ये पीला कलर का होता है, ठोस होता है, इसकी गंध तेज होती है, जल में विलय होते हैं और यदि आप वायु में से खुला रख दे तो क्लोरीन गैस देता है और तनु अम्लों से, डाइल्यूट अम्लों से क्रिया करने पर इनसे क्लोरीन गैस निकलती है। नेक्स्ट है आपका उपयोग इंपॉर्टेंट है। आपका सबसे पहला उपयोग है वस्त्र उपयोग, वस्त्र उद्योगों में, कागज़ उद्योगों में, पेयजल को पीने वाले पानी को शुद्ध करने में, रोगाणुनाशक व ऑक्सीकारक के रूप में और प्रयोगशाला में इसका प्रयोग किया जाता है।